शनिवार रात को जब अतीक़ अहमद और उनके भाई अशरफ को कॉल्विन अस्पताल लाया गया मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए तो कॉल्विन अस्पताल के दरवाजे के पास ही यहाँ पर एक उन पर हमला किया गया। वो मीडिया से घिरे हुए थे, पुलिस से घिरे हुए थे और उसके उस मौजूदगी में उन पर तीन लोगों ने हमला किया, गोलियाँ चलाई गई, उसमें अतीक और अशरफ दोनों यहाँ पर गिर गए। यहाँ पे खून के धब्बे मौजूद हैं उस घटना के और यहाँ पे जगह जगह जो है पुलिस ने इसको कॉर्डन ऑफ तो कर दिया है पूरे एरिया को, लेकिन आप गोले बनाए गए हैं यहाँ पे, शायद जहाँ जहाँ कारतूस गिरे थे ये उनकी नंबरिंग कर कर पुलिस ने उन स्पॉट्स को आइडेंटिफाई किया है। ये जो पूरी घटना है जो है कैमरे पे कैद हुई थी। अतीक़ अहमद और अशरफ जो हैं वो मतलब चल रहे थे, उनसे मीडिया वाले सवाल कर रहे थे असद के बारे में, जिन्हें शनिवार को ही दफनाया गया था। असद का एनकाउंटर हुआ था, उसके बाद अतीक़ अहमद से सवाल पूछे जा रहे थे कि क्या वो उनकी मिट्टी में गए थे या नहीं जा पाए थे। तो उसी सिलसिले में, उसी सवाल जवाब के सिलसिले में ये घटना हो गई। शुरू से हम जिस उमेश पाल हत्याकांड की बात कर रहे हैं उसके अंदर अतीक़ अहमद को जब साबरमती जेल से लाया जाता था, प्रयागराज में पेश किया जाता था, तो उस पूरे दौरान मीडिया का काफ़ी बड़ा मतलब जो प्रेजेंस है वो हमें देखने को मिलती थी और जगह-जगह मीडिया वाले उनसे सवाल जवाब करने की कोशिश करते थे। अब इस घटना के बाद जो है यही सवाल उठेंगे कि आखिरकार मीडिया को इतनी करीबी से इतना एक्सेस कैसे मिल रहा था और क्या उनके इर्द गिर्द जो सुरक्षा घेरा था वो चुस्त दुरुस्त नहीं था, क्योंकि रमित शर्मा जो है पुलिस कमिश्नर, उन्होंने बाहर आकर बयान दिया कि जो तीन हमलावर हैं वो मीडिया कर्मियों के रूप में आए और इसीलिए इतने करीब से उन्होंने हमला किया। बहुत ही पॉइंट ब्लैंक रेंज से उन्होंने उन पर शूट किया और ये घटना को उन्होंने अंजाम दिया। घटना की वीडियो में ये भी सामने आया है कि तीनों ने गोलियां चलाने के बाद सरेंडर सरेंडर कह के अपने हथियार डाल दिए और धार्मिक नारे जो हैं वो भी लगाए। इस पूरे मामले को सरकार जाहिर सी बात है काफ़ी गंभीरता से ले रही है, क्योंकि ये दोनों बहुत हाई प्रोफाइल क्रिमिनल्स थे, इनकी सुरक्षा घेरे में काफ़ी बड़ा दस्ता इनके साथ चलता था। तो आखिरकार ये घटना कैसे हो गई, उन पर इस तरीके की इस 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 कदर का जो हमला है वो कैसे हुआ, ये सवाल जाहिर सी बात है विपक्ष तो उठा ही रहा है, लेकिन आम लोगों के मन में भी यही सवाल उठ रहे होंगे। और सरकार जो है वो कह रही है कि इसमें संयम बरतने की ज़रूरत है और उन्होंने हिदायती जो मैसेजेस हैं वो भी सर्कुलेट किए हैं। एक तरीके से प्रिकॉशन लेते हुए उन्होंने प्रदेश के सभी ज़िलों में धारा 144 जो है वो लागू कर दी है। अब सरकार इसमें आगे क्या कदम उठाएगी ये भी देखना होगा।
चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस की तरफ से एक मैसेज भी आया है कि इस पूरे मामले की जांच के लिए एक जुडिशियल इंक्वायरी, एक कमेटी बनानी है, तीन सदस्यीय कमेटी, और जो जुडिशियल इंक्वायरी करेगी पूरे घटना की। लेकिन हम देख रहे हैं कि किस तरीके से अतीक अहमद और अशरफ और उनके परिवार वाले भी बार बार इस बात का इजहार करते रहे, कोर्ट के सामने अर्जी भी डाली कि भाई उनकी जो सुरक्षा व्यवस्था है उसमें उनको लगता है कि कुछ कमी हो सकती है या फिर उनकी जान को खतरा है। उन्होंने निचली अदालतों में भी इस तरीके की अर्जियाँ दी थी, सुप्रीम कोर्ट तक वो आ, मतलब एक तरीके से फिज़िकल अपीयरेंस के लिए केसेस के अंदर या क्वेश्चनिंग के लिए उन्होंने कहा था कि उनको एग्जेम्पशन चाहिए, लेकिन ये सारी जो मांगे हैं वो खारिज हो गई थी और उनको उसके बाद साबरमती जेल से अतीक को, बरेली से बरेली के जेल से अशरफ को यहाँ पे पूछताछ के लिए लाया जाता था। और एक मामले में उमेश पाल की किडनैपिंग के मामले में जजमेंट था, उसमें भी इन लोगों को इन जेलों से लाया गया और उस जेल, उस पूरे जो जिस काफिले से वो लोग निकलते थे और जगह जगह उनकी काफ़ी मीडिया कवरेज भी होती थी। तो ये पूरी जो जानकारियाँ हैं हम इसलिए आपको दे रहे हैं क्योंकि ये बताना चाहते हैं कि मीडिया का इसमें जो एक तरीके से जो प्रेजेंस है वो काफ़ी दिखता था और ये मीडिया की प्रेजेंस में ही ये पूरी घटना हुई है। तो आगे जाके क्या मतलब मतलब सरकार किस तरीके से इसको एक्सप्लेन करेगी या अपना अपना पक्ष रखेगी वो देखना ज़रूरी होगा, क्योंकि अभी तक सरकार ने जो तीन हमलावर हैं उनकी जो आइडेंटिटीज़ हैं वो भी रिवील नहीं की हैं। अब ये जो पूरी घटना है इसके बाद जुडिशल इंक्वायरी होगी, एहतियात बरतते हुए सरकार ने धारा 144 भी लगाई है। आ, लेकिन हम लोग अभी इस वक्त जो है प्रयागराज की कॉल्विन अस्पताल में मौजूद हैं और ये है वो मौका वारदात। और अब पुलिस का रवैया इसमें क्या होगा, आगे की कार्रवाई क्या होगी, ये रविवार को और आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा। प्रयागराज से शुभम वर्मा के साथ अनंत झणाणें।